अगली ख़वई खरगोन से आ रही है जहाँ पुराणी पिंसर इसकेम बहाली को लेकर करुमचारियों में लंबे समय से प्रदर्शन करके सासन प्रसासन इस्तर पर समस्या से निजात दिलाने की मांग कर रहे हैं ऐसे में 16 अक्टूबर को महेश्वर वे निसनल मुवमिंट और पिंसर इसकेम बहाली के तहर होने वारी प्रदेश व्यापी महाकुम्ब का आयोजन करके राश्टी आंदोलन की तयारी की जारी है जिसमें बामन विभाग की अधिकारी कर्मचारी सामिन होगे जिसके लिए प्रेस वार्ता का आयोजन किया गया है बताया जा रहा है कि पेंसर बहाली के रिए रूप रेखा तयार की जाएगी और चर्चा बन चर्चा के बाद आगामी राष्ट्वयापी आंदोलन की तयारी की जाएगी इस दौरान कर्मचारियों ने बता है कि क्रमबधा आंदोलन करके माग मनवाले का हर संभव प्रयास करेंगे और अगर माग पूरी नहीं हुई तो उग्रांदोलन करेंगे यह नेशनल मुव्मेंट फर ओल्ड पेंशन इस्कीम के टत्वाउधान में महेश्वर में जो महाकुम्ब का आउजन किया रहा है यह पुरानी पेंशन की बहाली यह नियुक्ति दिनांग से वरिष्टा को लेकर प्रदेशन किया रहा है जिसमें मद्धिप्रदेश के बावन मुख्य पुरानी पेंशन की बहाली यह नियुक्ति दिनांक से वरिष्टा सरकार अगर हम अभी सांतिपूर्ण अपना प्रदेशन कर रहे हैं अगर भविष्चे में अगर हमारी मांगे नहीं मांगती है तो हम लोग जैसे हमारे वरिष्ट का निर्देश होगा बोपाल मे हैं हमारे चीखिस सालों में रेलवे हैं विद्धूत मंडल है हम जैसे भी योजना बनेगी वैसे भी सारा काम ठ्प कर देंगे इसमें मुख्यातिती की रूप में मुक्त राष्टी अध्यत्स विजय कुमार बंदू जी आ रहे हैं और अध्यक्षता परमादन जी डेहरिय में मुख्यातिती के रूप में शामिल होंगे हम सरकार से कहिना चाहते हैं कि जल्द से जल्द इस पैंसन के मेंटर को हल किया जाए नहीं तो साड़े पांस से छे लाग करमचारी है प्रदेश में यह अगर अपना मन बना लेंगे इनके परिवार से जितने लोगों हैं विनेस पड़ेल जिला प्रभारी एनमोप्यस खरगोन मध्यप्रदेश